आप समोसा kachori खाकर बोर हो गए हैं तो एक बार इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा। ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है और आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका और Priyanka's masala zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
इस नाश्ता को बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल, उसमें डाल दिया है साबुत एक चम्मच जीरा, एक बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, एक चम्मच घिसा हुआ अदरक, कुछ करी के पत्ते और इसका हल्का कलर चेंज होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। यहाँ हमने फ्लेम को लो रखा है क्योंकि लो फ्लेम पे ही हम इन मसालों को भूनना है। तो बस मसाले हल्का सा भून जाए, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बॉईल किया हुआ आलू, जिसे कि हमने हाथों से रफली क्रश कर लिया है। इसे हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इन मसालों के साथ इस आलू को हमें अच्छे से फ्राई करना है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक हमेशा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही यूज करें और इन नमक को भी हम इन मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन आलू को हम अच्छे से मिक्स करने के लिए यूज करेंगे मैसर का, क्योंकि मैसर से आलू जो है अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो इस तरह से हम दबा दबा कर मैसर की सहायता से इन आलूओं को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमारा आलू अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ हमने यूज किया है रोस्टेड मूंगफली का। इससे हल्का सा क्रंचीनेस आता है इस आलू में, तो ये टोटली ऑप्शनल है, आपको अच्छा लगता हो तो इसमें ज़रूर यूज कीजिएगा। और इन सभी को हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो लीजिए हमारा आलू मसाला बिल्कुल रेडी है। तो अभी हम इन मसालों को करेंगे साइड में और आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ हमने लिया है बारीक सेवैयाँ, जो बिल्कुल बारीक वाली सेवैयाँ होती है ना, हमने उसका यूज किया है। मैं आगे बताऊंगी कि इसका हमें क्या यूज करना है। तो इन सेवैयों को हमें हाथों से रफली इस तरह से क्रश करना है, बिल्कुल छोटे छोटे साइज में हमें इन सेवैयों को करना है। तो इस तरह से हाथों से आप बिल्कुल क्रश कर दीजिए। जैसे चावल के दाने होते हैं ना, उसी तरह से हमें उतना ही छोटा साइज इसे करना है। तो यहाँ देखिए मैंने बिल्कुल उसे बारीक हाथों से ही क्रश करके रेडी कर लिया है। इसे भी रखेंगे साइड में और आगे का तैयारी करेंगे। यहाँ हमने लिया है चार चम्मच मैदा। तो यहाँ मैंने मैदा को छन्नी से छान लिया है, उसके बाद हमने यूज किया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी। इसका हमें एक पतला सा घोल तैयार करना है।
तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालते जाएँगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। यहाँ हमारा जो घोल है, मैदा का घोल बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। इस तरह से आप चम्मच के पीछे लगा कर देखिएगा और हाथों से इस तरह से टच कीजिएगा तो आपको एक कोटिंग सी इसमें दिखेगी। तो इसे भी हमने साइड में किया है। अभी हमने लिया है यहाँ दो कटोरी आटा। ये गेहूँ का आटा है, ये बहुत ही हेल्दी होता है। यहाँ मैं मैदा नहीं यूज कर रही हूँ, बिल्कुल गेहूँ का आटा यूज करेंगे। इसमें हमने डाल दिया है आधा चम्मच नमक। उसके बाद इसमें डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल की, की जगह घी भी का भी यूज कर सकते हैं। और इस तरह से इसे हमें हाथों से मिक्स करना है। तो इस तरह से रगड़ते हुए हम इसमें नमक और तेल इन आटों में अच्छे से मिक्स हो जाए तो इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डालेंगे और हमें एक टाइट डो तैयार करना है। यहाँ मैं इसमें अब पानी डाल देती हूँ। यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, एक बार में ज़्यादा पानी का यूज़ ना करें, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। तो यहाँ हमारा टाइट सा डो बनकर रेडी हो गया है। इस नाश्ते के लिए हमें आटा को टाइट ही रखना है। तो इसे हम 10 मिनट के लिए कवर करके रखेंगे। उससे पहले हम हाथों में तेल लगाएँगे और इस आटे के ऊपर टैप टैप कर देंगे। उसके बाद हम एक बर्तन से इसे कवर करेंगे और साइड में रखेंगे और हम अभी आगे का प्रोसेस देखेंगे। तो बस इसे कवर करके हम साइड में रखते हैं। यहाँ हमने जो मसाला आलू तैयार करके रखा है उसे लिया है और इसे हमें एक शेप देना है। तो यहाँ मैं दे रही हूँ ट्रायंगल शेप। तो इस तरह से हम इसका ट्रायंगल शेप बना लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे आलूओं का ट्रायंगल शेप बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने सारे आलूओं का इस तरह से बनाकर रेडी कर लिया है। यहाँ हमारा आटा भी रेडी हो गया है। अब इस आटे को एक से दो बार मिक्स करेंगे और इसकी छोटी छोटी लोई बनाएँगे। यहाँ हमें बिल्कुल छोटी छोटी लोई बनाएँगे। यहाँ हमें इन लोई को एक शेप देना है। तो यहाँ मैं जैसे छोटी छोटी पूड़ी बनते हैं ना, उसी तरह से इसे पूड़ी का शेप देना है। और यकीन मानिए ये नाश्ता बिल्कुल बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चे बड़े सभी इसे बहुत ही प्यार से खाते हैं, क्योंकि आपने समोसा kachori तो बहुत खाई होगी, लेकिन एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। एक तो गेहूँ के आटे से इस रेसिपी को बना रहे हैं तो ये वैसे ही हेल्दी है। तो यहाँ मेरा पूड़ी बनकर रेडी हो गया है। अभी हमने जो मसाला आलू को शेप देकर रखा था उसे इस तरह से हम सेंटर में रखेंगे।
और हमें इन पूरी को भी एक साइड से ट्रायंगल शेप देना है। इस तरह से देखिए, मैंने एक साइड से पहले इसे फोल्ड किया, फिर दूसरे साइड से फोल्ड करेंगे, फिर नीचे की ओर से इसे बिल्कुल जैसे समोसा बनाते हैं ना, उसी तरह से इसका शेप देना है मुझे। इसे हम चारों तरफ से अच्छे से दबा लेंगे ताकि जब ये तेल में फ्राई हो तो खुले नहीं। तो इस तरह से हम हाथों से इसे दबा लिए हैं। तो चलिए बढ़िया सा इसका शेप बनकर रेडी हो गया है। अभी हम इसे क्या करेंगे कि ये जो मैदा का घोल बनाकर रखा था ना, उसमें इसको डिप करेंगे और फिर इससे निकाल के मुझे ये जो सेवई था ना, उसमें इसे रोल करना है मुझे अच्छे से। तो यहाँ देखिए, इसको इसमें डाल दिया और इसके चारों तरफ से हम इसके ऊपर सेवई को लगाएंगे और टैप टैप कर देंगे ताकि इसमें सेवई अच्छे से चिपक जाए। जब आप सेवई का यूज करके इसे तलते हैं ना तो बिल्कुल क्रंची रहता है, बिल्कुल करारी ये नाश्ता बनकर रेडी होता है। आप चाहें तो इसकी जगह ब्रेड क्रम का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इससे जो है ना बहुत ही ज़्यादा आपका नाश्ता करारी बनेगा। तो एक बार इस तरह से यदि आपके पास सेवई हो तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ हमने कढ़ाई में तेल लिया है। जब तेल गर्म हो जाए तो हम इन नाश्ते को इसमें डालेंगे। उससे पहले तेल गर्म है या नहीं चेक करने के लिए आप छोटी सी आटे की लोई डालकर चेक कर सकते हैं। और यहाँ हमने फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें इन सबको तलना है। तो यहाँ मैंने नाश्ता को डाल दिया है। अभी दोनों साइड से इसे गोल्डन ब्राउन करना है मुझे। यहाँ हम उलटते पलटते इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ जो हमारा नाश्ता है गोल्डन ब्राउन हो चुका है और बहुत ही अच्छे से ये अंदर से भी और बाहर से भी कुक हो चुका है, क्योंकि हमने फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। और बिल्कुल करारी क्रंची बनकर ये रेडी होता है नाश्ता। तो यहाँ अब हम इसे निकाल लेंगे। तो लीजिए, बढ़िया सा नाश्ता बनकर रेडी है। बच्चे बड़े सभी बहुत ही प्यार से खाएंगे, मांग मांग कर खाएंगे। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही करारी है, जब आप बनाइएगा तो आपको यकीन होगा। और बिल्कुल देखिए, देखने में ये समोसा जैसा ही है, लेकिन समोसा से भी ज़्यादा ये क्रंची है। इसी तरह से हम बाकी के नाश्तों को भी तल लेंगे।
तो लीजिए, हमारा बढ़िया सा नाश्ता बनकर रेडी है फ्रेंड्स, बहुत ही करारी क्रंची। और इसे आप चटनी के साथ खाइए, सॉस के साथ खाइए, ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही करारी क्रंची लगेगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी रेसिपी अच्छे लगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि मेरे नए नए रेसिपीज़ के वीडियो आप तक पहुंचते रहे। फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।